Hey, welcome YouTube, I am Aniket and you are watching Vet Study. तो आज मैं डिस्कस करूंगा कार्पल, ठीक है। तो carpal bones of cattle, horse, dog, pig, rabbit और फाउल, सभी स्पीसीज़ की जो कार्पल्स हैं वो मैं इसी वीडियो के अंदर डिस्कस करूंगा, क्योंकि स्पीसीज़ डिफरेंस बहुत कुछ ज़्यादा होता नहीं है Cattle से बाकी स्पीशीज़ में, सिर्फ नंबर का डिफरेंस होता है। तो वो सारी चीज़ें हम आज इसी वीडियो के अंदर देखेंगे। तो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने मुझे Instagram पर फॉलो नहीं किया है, Vet Study को Instagram पर फॉलो नहीं किया है, तो आप कर सकते हैं। वहाँ पर मैं इस पीडीएफ से रिलेटेड भी इमेजेस अपलोड करता रहता हूँ और भी काफ़ी अच्छा कंटेंट मैं वहाँ पर आपके लिए अपलोड करता हूँ। इसी के अलावा आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं इस वीडियो को लाइक करके, Vet Study को सब्सक्राइब करके और अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करके, क्योंकि मैं आने वाले समय में कंप्लीट ऑस्टियोलॉजी कंप्लीट करूँगा, कंप्लीट वीडियोज़ इसकी बनाऊँगा मैं। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगती है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं कि कार्पल बोन्स हमारी अटैच्ड कैसे होती हैं, ठीक है। तो इनका अटैचमेंट क्या है? तो जो कार्पल बोन्स हैं वो हमारी प्रॉक्सिमली, अगर आप बात करेंगे तो प्रॉक्सिमली हमारी अटैच होती हैं रेडियस एंड अल्ना से, और डिस्टली ये हमारी अटैच होती हैं मेटाकार्पल से, ठीक है। तो मेटाकार्पल से ये हमारी डिस्टली अटैच होती हैं और प्रॉक्सिमली अटैच होती हैं रेडियस एंड अल्ना से। इसी के बेसिस पर हमारी टोटल नंबर ऑफ जो कार्पल बोन्स हैं इन केस ऑफ Cattle वो हमारी सिक्स होती हैं, ठीक है, सिक्स होती हैं। और शॉर्ट, ये हमारी शॉर्ट बोन्स की कैटेगरी के अंदर आती हैं। कई कैटेगरीज होती हैं बोन्स की, लॉन्ग बोन्स होती हैं, फ्लैट बोन्स होती हैं, तो ये हमारी शॉर्ट बोन्स की कैटेगरी के अंदर आती हैं। अब अगर मैं बात करूं तो ये जो कार्पल बोन्स हैं ये हमारी दो रोज के अंदर अरेंज्ड होती हैं, लाइक this. ये हमारी दो रो के अंदर अरेंज होती हैं इन केस ऑफ Cattle और अदर स्पीशीज़ भी, वो हम बाद में देखेंगे। तो जब मैं पहले Cattle की बात करता हूँ तो दो रोज हैं, और जो फर्स्ट रो है इसे हम बोलते हैं प्रॉक्सिमल रो, और जो हमारी डिस्टली है ये है हमारी डिस्टल रो। तो प्रॉक्सिमल रो होती है, डिस्टल रो होती है। तो कार्पल बोन्स हमारी Cattle के केस में सिक्स होती हैं और दोनों सिक्स की सिक्स हमारी दो रोज के अंदर अरेंज्ड होती हैं। अब जो हमारी प्रॉक्सिमल रो है, आपको पता है कि ये रो हमारी किससे अटैच होगी, रेडियस एंड अल्ना से, और डिस्टल वाली हमारी अटैच होगी मेटाकार्पल से। तो जो हमारी प्रॉक्सिमल रो है इसके अंदर हमारी फोर बोन्स आती हैं, ठीक है, चार बोन्स आती हैं। कौन कौन सी हैं वो? वो है हमारी रेडियस, ठीक है, radial, रेडियस से जो हमारी अटैच होगी वो हमारी होगी radial, radial कार्पल, फिर होती है हमारी इंटरमीडिएट, और फिर होती है हमारी अल्नार, और फिर होती है एसेसरी। तो ये हमारी फोर हैं, फोर बोन्स हैं, ठीक है। बट आप इनका ये जो कॉमन नेम है ये तो आपको याद हो ही जाएगा बड़े आराम से, बट इनके अलावा इनके एक स्पेशल नेम भी हैं जो कि आपको याद रखने चाहिए, क्योंकि वो एमसीक्यू में कभी भी आपसे पूछ लिए जाते हैं।
इसलिए radial को हम बोलते हैं स्केफॉइड, ठीक है, याद याद रखिएगा नाम स्केफॉइड। इंटरमीडिएट को हम बोलते हैं सेमिलुनार और अल्नार को बोलते हैं हम क्यूनिफॉर्म और एसेसरी को हम बोलते हैं पिसीफॉर्म। तो स्केफॉइड, सेमिलुनार, क्यूनिफॉर्म, पिसीफॉर्म, ये चार नाम हैं चारों कार्पल प्रॉक्सिमल रो के अंदर, प्रॉक्सिमल जो हमारी कार्पल बोन्स हैं उनके। तो ये आपको जो स्पेशल नेम है ये आपको याद रखने हैं। तो अब हम सबसे पहले बात करेंगे radial कार्पल की। तो सबसे पहले हम बात करेंगे radial कार्पल की, ये radial कार्पल। तो जब मैं radial कार्पल की बात करता हूं तो यहाँ पर आप क्या देखते हैं कि ये जो radial कार्पल है ये हमारी मीडियल साइड है, ठीक है। ये वाली जो हमारी ये पूरी मीडियल साइड है और ये वाली हमारी पूरी लेटरल साइड है। तो मीडियल साइड और लेटरल साइड तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि it means कि यहाँ पर दूसरा लिम्ब एनिमल का प्रेजेंट होगा, ठीक है, दूसरा लिम्ब एनिमल का प्रेजेंट होगा और ये यहाँ पर हेड आप मान सकते हैं एनिमल का। तो ये वाली हमारी radial कार्पल बोन हो गई। अब ये बोन कैसे अरेंज है, क्या इसके अंदर हमारी सरफेसेस आती हैं, वो अब हमें डिस्कस करनी है। तो radial बोन की जब बात आती है तो radial बोन हमारी, इसे हम स्केफॉइड भी बोलते हैं, और ये जो बोन है ये हमारी अरेंज होती है मीडियल एस्पेक्ट पर, प्रॉक्सिमल रो की मीडियल एस्पेक्ट पर। अगर मैं आपको और ज़्यादा क्लियर बताऊं तो ये देखिए ये मीडियल एस्पेक्ट है। मैंने जैसा कि अभी आपको बताया ना कि ये पूरा मीडियल सरफेस है, ये पूरी कंप्लीट, तो ये मीडियल एस्पेक्ट पर ये आपकी अरेंज होती है, ठीक है। अगर मैं बात करूंगा फिर जब अल्नार की, तो वो हमारी लेटरल एस्पेक्ट पर अरेंज होगी। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर जो radial बोन है इसकी हमारी सिक्स सरफेसेस होती हैं। अब वो सिक्स सरफेसेस कौन है, वो कौन सी हैं, वो हमारी सिक्स सरफेसेस हैं dorsal, ventral, anterior, posterior, lateral और मीडियल। सिक्स सरफेसेस, जैसे कि किसी क्यूब के अंदर हमारी सिक्स सरफेस होती हैं, वैसे ही हमारी radial कार्पल के भी सिक्स सरफेस होती हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे डोर्सल सरफेस की। तो देखिए ये डोर्सल सरफेस है, ये वाली सरफेस डोर्सल सरफेस है radial कार्पल की। तो डोर्सल सरफेस की जब मैं बात करता हूँ radial कार्पल की, तो यहाँ पर एक इरेगुलर आउटलाइन आपको देखने के लिए मिलती है, और ये जो आउटलाइन है ये रिजेंबल करती है मैप ऑफ अफ्रीका से। आपने अफ्रीका का मैप देखा होगा तो अफ्रीका का मैप हमारा कुछ ऐसा दिखता है, ठीक है। तो अफ्रीका के मैप से ये हमारी रिजेंबल करती है। अगर आप देखेंगे ध्यान से तो अगर आप इसे टर्न करें तो बिल्कुल ये अफ्रीका के मैप से आ, मतलब सिमिलर लग रही है, ठीक है, जो हमारी डोर्सल सरफेस है। तो ये बहुत अच्छा यहाँ पर क्वेश्चन आपका फॉर्म होता है कि radial कार्पल बोन की कौन सी सरफेस अफ्रीका मैप से रिजेंबल करती है, तो उसका आंसर क्या होगा, डोर्सल सरफेस हमारी अफ्रीकन जो मैप है उससे हमारी रिजेंबल करती है। तो इस टाइप से हमारे एमसीक्यू यहाँ पर फॉर्म होते हैं। तो हमने डोर्सल सरफेस की बात कर ली। फिर जब मैं वेंट्रल सरफेस की बात करता हूँ तो यहाँ पर वेंट्रल सरफेस में हमारी एंटीरियर साइड पर अगर आप देखेंगे तो एक कॉन्वेक्सिटी होती है और पोस्टीरियर पोस्टीरियरली अगर आप देखेंगे तो आपको क्या देखने के लिए मिलेगा, एक कॉन्केविटी देखने के लिए मिलेगी वेंट्रल सरफेस पर ही, ठीक है। एंटीरियरली आपको एक कॉन्वेक्सिटी देखने के लिए मिलेगी और पोस्टीरियरली कॉन्केविटी देखने के लिए मिलेगी। बेसिकली ये बोन्स बिल्कुल इरेगुलर होती हैं क्योंकि ये हमारा आर्टिकुलेट करना होता है इन्हें दूसरी बोन्स के साथ, ठीक है। तो एज सच कुछ बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंस नहीं होता, ये जो बेसिक चीज़ें हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। इसके बाद मैं बात कर लेता हूँ एंटीरियर, मीडियल और पोस्टीरियर सरफेस की। तो देखिए जब मैं एंटीरियर पोस्ट एंटीरियर, मीडियल और पोस्टीरियर सरफेस की बात करता हूँ तो एंटीरियर सरफेस इसके अंदर कौन सी हो जाएगी, ये जो आपको दिख रही है सामने से, ये क्या है आपकी एंटीरियर सरफेस, ठीक है। एंटीरियर सरफेस आपकी ये वाली हो जाएगी। मीडियल सरफेस आपकी ये जो साइड में है ये वाली क्या हो जाएगी आपकी मीडियल सरफेस। और फिर पोस्टीरियर सरफेस क्या हो जाएगी, पोस्टीरियर सरफेस जस्ट एंटीरियर के पीछे वाली। It means कि ये वाली जो सरफेस है ये आपकी क्या है, पोस्टीरियर सरफेस है, ठीक है। आप देख सकते हैं पोस्टेरो डोर्सल व्यू है ये आपका, तो ये वाली आपकी पोस्टीरियर सरफेस हो जाएगी। तो ये तीनों ही सरफेस हमारी कॉन्टिन्यूस होती हैं और रफ होती हैं। कॉन्टिन्यूस आप कैसे कह सकते हैं, आप देखेंगे कि यहाँ से बहुत ज़्यादा कुछ प्रोमिनेशन नहीं है, कोई डिमार्केशन नहीं है कि इसे ये एंटीरियर सरफेस और मीडियल सरफेस अलग अलग है, ठीक है। ये बिल्कुल राउंडेड स्ट्रक्चर आपको देखने के लिए मिल रहा है, जिसकी वजह से हम कहते हैं कि ये कॉन्टिन्यूस सरफेस है, ठीक है। जब आप एक्चुअल बोन की मैं जब अगर वीडियोस बनाऊंगा तो तब आपको ये चीज़ें और ज़्यादा समझ में आएंगी, बट अभी आप इन चीज़ों को इमेज के अंदर देख सकते हैं। इसके बाद बात आती है लेटरल सरफेस की। तो देखिए आप देख सकते हैं कि लेटरल सरफेस जो है रेडियस की, radial कार्पल की, यहाँ पर भी देख सकते हैं ये this one is radial surface. तो ये हमारी क्या कर रही है, ये हमारी Intermediate Carpal के साथ आर्टिकुलेट कर रही है, तो ये वाली सरफेस हमारी आर्टिकुलर होती है। तो अब हमारी जो radial कार्पल है वो हमारी कंप्लीट होती है और अब हम बात करेंगे Intermediate Carpal bone की। तो Intermediate Carpal bone जो है वो आपकी, आप देख सकते हैं radial कार्पल और अल्नार कार्पल के बीच में प्रेजेंट होती है और इसकी भी हमारी लाइक radial कार्पल, इसकी भी हमारी सिक्स सरफेसेस होती हैं और ये सरफेसेस हैं हमारी anterior, posterior, lateral, medial, dorsal, ventral, ठीक है। तो ये हमारी सिक्स सरफेस हो जाएंगी। लाइक जैसे कि कोई क्यूब होता है ना, क्यूब के आपकी सिक्स सरफेसेस होती हैं, तो ये भी इरेगुलर सी बोन है, तो ये कहीं ना कहीं इसकी भी सिक्स सरफेसेस होती हैं। तो जैसे कि हमारी radial की थी। तो एंटीरियर सरफेस आप देख सकते हैं, ये वाली आपकी एंटीरियर सरफेस है। तो ये वाली आपकी एंटीरियर सरफेस नॉन आर्टिकुलर होती है, मतलब किसी के साथ आर्टिकुलेट नहीं कर रही किसी भी बोन के साथ। और इसी के साथ क्या होती है, ये ब्रॉड होती है, ठीक है। जब मैं आपको इसकी पोस्टीरियर सरफेस दिखाऊंगा तो आपको समझ में आएगा। अब देखिए ये वाली क्या हो गई इसकी पोस्टीरियर सरफेस, ये पोस्टीरियर सरफेस है। तो आप देख सकते हैं एंटीरियर, ये वाली तो एंटीरियर सरफेस थी और ये वाली पोस्टीरियर सरफेस है। तो पोस्टीरियर और एंटीरियर सरफेस के अंदर कितना डिफरेंस है। एंटीरियर सरफेस ब्रॉड है और वहीं पर पोस्टीरियर सरफेस हमारी क्या है, नैरो है।
देख सकते हैं ये चीज़ आप। इसके बाद बात आती है लेटरल और मीडियल सरफेस। आप लेटरल और मीडियल दोनों ही सरफेस को आप देख सकते हैं। ये वाली तो हमारी हो जाएगी मीडियल और ये वाली हमारी हो जाएगी लेटरल। तो मीडियल और लेटरल दोनों ही सरफेस हमारी आर्टिकुलेट करती हैं, ठीक है। मीडियल वाली हमारी आर्टिकुलेट करेगी रेडी, radial के साथ, radial कार्पल बोन के साथ, और लेटरल वाली हमारी आर्टिकुलेट करेगी अल्नार के साथ। और फिर हमारी यहाँ पर बात आती है डॉर्सल की। तो जब मैं बात करूंगा डॉर्सल की, तो डॉर्सल आप देख सकते हैं कि डॉर्सल जो सरफेस है उसकी एक बाईसाइकिल सीट अपीयरेंस होती है। आपने जब बाईसाइकिल आप चलाई होगी तो आपने देखा होगा कि जो सीट अपीयरेंस है वो कुछ कुछ ऐसी होती है बाईसाइकिल की, ठीक है। और यहाँ पर बैठने के लिए जो स्पेस स्पेशल बना होता है, तो ऐसा कुछ रिजेम्बलेंस हमारा यहाँ पर देखने के लिए मिलता है डॉर्सल सरफेस का। जब आप वेंट्रल सरफेस देखते हैं तो यहाँ पर हमारी कुछ रिज प्रेजेंट होती हैं जो कि आर्टिकुलेट करती हैं सेकंड और थर्ड फ्यूज्ड कार्पल बोन के साथ। वो जब हम फोर्थ कार्पल बोन को डिस्कस करेंगे तब हम देखते हैं। तो यह इसी के साथ हमारी Intermediate Carpal बोन कंप्लीट होती है। अब हमारी Cattle की तो कार्पल बोन कंप्लीट हो गई, हमने प्रॉक्सिमल रो की बात कर ली, डिस्टल रो की बात कर ली, डिटेल में हमने देख लिया। अब हम बात करते हैं कि बाकी स्पीशीज़ की जो हमारी कार्पल हैं वो कैसे डेविएट करती हैं Cattle के साथ, जैसा कि हमने बाकी बोन्स के अंदर भी देखा है। तो देखिए, आप Cattle के अंदर मैंने आपको बताया कि टोटल हमारी six bone, six carpal bones present होती हैं, जिसमें कि प्रॉक्सिमल रो की अगर मैं बात करूं तो हमारी radial, इंटरमीडिएट, अल्नार और एसेसरी फोर बोन्स हमारी प्रेजेंट हैं। और अगर मैं डिस्टल की बात करता हूं तो यहाँ पर सेकंड एंड थर्ड फ्यूज्ड और फोर्थ यहाँ पर हमारी दो बोन्स प्रेजेंट हैं। तो ऊपर हमारी फोर हैं और नीचे हमारी टू हैं, तो फोर प्लस टू हमारा सिक्स हो गया। इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ Horse की, इक्वाइंस की, तो इक्वाइंस के अंदर आप क्या देखेंगे कि प्रॉक्सिमल रो के अंदर, प्रॉक्सिमल रो के अंदर आपको radial, इंटरमीडिएट, अल्नार और एसेसरी, ये फोर बोन्स आपको देखने के लिए मिलेंगी। और डिस्टल रो की जब मैं बात करूंगा तो आपको यहाँ पर सेकंड, थर्ड और फोर्थ अलग-अलग देखने के लिए मिलेंगी। It means कि यहाँ पर सेकंड और थर्ड फ्यूज्ड नहीं होती, इसी वजह से फोर प्लस थ्री आपका कितना हो गया, सेवन। तो यहाँ पर आपकी सेवन बोन्स प्रेजेंट होती हैं हॉर्सेस के अंदर। हॉर्सेस के बाद बात कर लेते हैं डॉग्स की, कैनाइंस की। तो डॉग्स की जब मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर प्रॉक्सिमल रो के अंदर आपको radius, radial and, uh, intermediate ulnar, uh, intermediate carpal bone, radial and intermediate carpal bone जो हैं वो फ्यूज्ड देखने के लिए मिलती हैं। फिर अल्नार कार्पल मिलेगी आपको देखने के लिए, फिर एसेसरी कार्पल देखने के लिए मिलेगी। और जब आप डिस्टल रो में देखेंगे तो आपको फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ चारों की चारों बोन्स अलग-अलग देखने के लिए मिलेंगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो प्रॉक्सिमल रो है वहां पर आपको थ्री बोन्स देखने के लिए मिल रही हैं और डिस्टल रो के आपको, अ, अंदर आपको फोर बोन्स देखने के लिए मिल रही हैं। तो, अ, थ्री प्लस फोर आपका कितना हो गया, सेवन हो गया। तो यहाँ पर भी आपको सेवन बोन्स देखने के लिए मिल रही हैं।
इसके बाद बात आती है स्वाइन या फिर पिग्स की। तो पिग्स के अंदर प्रॉक्सिमल रो और डिस्टल रो दोनों के अंदर आपकी फोर फोर बोन्स आपकी अरेंज्ड होती हैं और फोर प्लस फोर आपका हो गया एट, ठीक है। तो प्रॉक्सिमल रो के अंदर आपको radial radial carpal, intermediate carpal, ulnar carpal, accessory carpal और डिस्टल रो के अंदर first, second, third, fourth carpal आपको देखने के लिए मिलेगी। इसके बाद बात आती है Rabbit की। तो Rabbit के अंदर प्रॉक्सिमल रो के अंदर आपको radial कार्पल देखने के लिए मिलेगी, इंटरमीडिएट, अल्नार। फिर डिस्टल रो के अंदर आपको फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फिर ये कुछ नया आता है यहाँ पर। यहाँ पर ये जो सी है ये स्टैंड करता है सेंट्रल कार्पल के लिए। तो ये यहाँ पर एक नई बोन है जो कि सेंट्रल कार्पल है, वो यहाँ पर आपकी डिस्टल रो ऑफ Rabbit में आपको देखने के लिए मिलेगी। और उसके बाद आपकी फोर्थ एंड फिफ्थ फ्यूज्ड होती हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो आपकी प्रॉक्सिमल रो है, तो प्रॉक्सिमल रो के अंदर तो आपकी थ्री बोन्स ही हैं, और अगर मैं बात करूं डिस्टल रो के अंदर, तो डिस्टल रो के अंदर आपकी फाइव बोन्स हैं। तो फाइव प्लस थ्री आपका एट हो गया। इसके बाद आती है फाउल की या फिर पोल्ट्री की। तो फाउल के अंदर आप क्या देखेंगे कि radial and carpal, radial carpal and ulnar carpal, ये दो ही बोन्स आपकी प्रेजेंट होती हैं और दोनों बोन्स आपको प्रॉक्सिमल रो के अंदर देखने के लिए मिलेंगी। और जो डिस्टल रो की हमारी बोन्स होती हैं बेसिकली वो फ्यूज्ड होती हैं मेटाकार्पल के साथ, ठीक है। तो वो फ्यूज्ड हो जाती हैं मेटाकार्पल के साथ। और तो अगर आप कहेंगे कार्पल तो हमारी दो ही देखने के लिए मिलती हैं प्रॉक्सिमल रो के अंदर, और डिस्टल रो वाली हमारी यहाँ पर फ्यूज्ड होती हैं। तो यहाँ पर आप सारी स्पीशीज की हमने कार्पल बोन्स देख ली और काफ़ी इंटरेस्टिंग भी थी ये। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलेंगे जिसके अंदर मैं बात करूंगा मेटाकार्पल्स की। तो वहां पर हम देखेंगे कि कार्पल्स, जैसा मैंने अभी आपको बताया कि अटैच्ड होती हैं, तो वो कैसे अटैचमेंट हो रहा है मेटाकार्पल्स के साथ। Thanks for watching this video. If you like then please do subscribe to Vet Study.